Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today Hindi grammar. आज हम लोग hindi grammar जानेंगे। यहाँ से आपके लिए टेन क्वेश्चंस होंगे। ये सभी क्वेश्चन ना केवल केवीएस के लिए बल्कि एनवीएस के लिए भी महत्वपूर्ण होंगे। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप K V S N V S P R T T G T P G T की तैयारी कर रहे हैं तो बेशक ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो हम लोग पहले क्वेश्चन को जानें, झूठ मत बोलो ये किस प्रकार का वाक्य है। अब वाक्यों को समझें। यहाँ लिखा हुआ झूठ मत बोलो ये किस प्रकार का वाक्य है। तो फर्स्ट नंबर है प्रश्नवाचक, सेकंड में नकारात्मक, थर्ड में निषेधवाचक, फोर्थ में विधिवाचक, जिसको विधानवाचक भी हम कहते हैं। आप फर्स्ट नंबर का उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा? Okay, its answer is third, निषेधवाचक। यानी देखिए इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोहिबिशन, यानी किसी चीज को आप जब मना करते हैं, निषेध कर देते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, निषेधवाचक कहते हैं। तो झूठ मत बोलो किस तरह का वाक्य है, निषेधवाचक है। प्रश्नवाचक क्या होता है, जिसमें प्रश्न करते हैं, जिसमें कोई भी जो प्रश्न करते हैं। निगेटिव क्या होता है, जिसमें हम नकारात्मक कर देते हैं। और विधिवाचक क्या होता है, जिन वाक्यों में किसी क्रिया के करने या होने का समान रूप बोध हो उन्हें विधिवाचक कहते हैं। ओके, तो झूठ मत बोलो कैसा वाक्य है, तो वो निषेधवाचक है। Come to the second number question, निम्नलिखित वाक्यों में मिश्र वाक्य कौन है? फर्स्ट नंबर में परिश्रमी छात्र परीक्षा में सफल होता है। सेकंड नंबर में बच्चे दौड़ रहे थे और अध्यापक पढ़ा रहे थे। थर्ड नंबर में प्रधानाचार्य का कहना है कि परिश्रम सदैव सफल होता है। और फोर्थ नंबर में स्कूल खुल गया और पढ़ाई भी शुरू हो गई। आपको मिश्र वाक्य बतानी है। दो नंबर क्वेश्चन में जो ऑप्शंस है उसको आप एक बार पढ़ लें, उसके बाद इसका आप उत्तर दें। Okay, its answer is third, प्रधानाचार्य का कहना है कि परिश्रम सदैव सफल होता है। देखिए आप ये जानें कि मिश्र वाक्य क्या है, इसे भी आप गौर करें। मिश्र वाक्य की परिभाषा ऐसे वाक्य से है जिनमें सरल वाक्य के साथ साथ कोई दूसरा उपवाक्य भी शामिल होता है। इसमें सबसे पहले क्या होता है, सरल वाक्य होता है, ओके, और इसके साथ साथ कोई उपवाक्य भी होता है।
इसे आप गौर करें। सरल वाक्य के साथ साथ कोई क्या होता है, उपवाक्य भी होता है, उसे हम क्या कहते हैं, मिश्र वाक्य कहते हैं। ओके, के थर्ड नंबर क्वेश्चन को आप जानें। उनकी वाणी से असंख्य, यहाँ डैश है, थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप गौर करें, यहाँ डैश है। उनकी वाणी से असंख्य डैश खिल उठे एवं निर्जीव जनता को जीने का नवीन उत्साह मिला। ओके, फर्स्ट है रचनाएं, सेकेंड है हृदय पुष्प, थर्ड है नवीन विचार और फोर्थ है मनोभाव। आप इसका उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा थर्ड नंबर का? Okay, its answer is second, यानी यहाँ पर क्या होगा, हृदय पुष्प। इसे आप गौर करें, हृदय पुष्प, यानी यहाँ जो डैश दिया हुआ यहाँ पर क्या हो जाएगा, उनकी वाणी से असंख्य हृदय पुष्प खिल उठे एवं निर्जीव जनता को जीने का नवीन उत्साह मिला। Come to the fourth number question. इनके वाक्य में भक्ति, जीवन, दर्शन एवं कवित्व की डैश बहती है। फर्स्ट है धारा, सेकंड है गंगा, थर्ड है त्रिवेणी, फोर्थ है बिहार। अब बताएं यहाँ डैश क्या होगा। इनके वाक्य में भक्ति, जीवन, दर्शन एवं कवित्व की डैश बहती है। ओके, आप फोर्थ नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third, Triveni. यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनके वाक्य में भक्ति, जीवन, दर्शन और कवित्व की त्रिवेणी बहती है। Come to the fifth number question. अपनी भक्ति परक संगीतमय रचना के कारण सूरदास डैश कवि हैं। यानी सूरदास किस काल के कवि माने जाते हैं? भक्ति परक यानी भक्ति काल के संगीतमय रचना के कारण सूरदास डैश कवि हैं। यानी सूरदास भक्ति काल के कवि हैं, इसे तो आप जानते ही हैं। यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि आपको डैश भरनी है। ओके, अपनी भक्ति परक संगीतमय रचना के कारण सूरदास डैश कवि है। फर्स्ट श्रेष्ठतम, सेकंड है काल जयी, थर्ड है महत्वपूर्ण, फोर्थ है अनूठे। आप फिफ्थ नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third. इसका उत्तर क्या हो जाएगा? थर्ड, महत्वपूर्ण। यानी अपनी भक्ति में संगीतमय रचना कारण सूरदास महत्वपूर्ण कवि है। Okay, come to the six number question. पानी पानी होना मुहावरे का अर्थ है। फर्स्ट लज्जित होना, सेकंड भींग जाना, थर्ड डूब जाना, फोर्थ सुखी होना।
आप मुहावरा पढ़े होंगे ग्रामर की पुस्तकों में। अब बताइए पानी पानी होना का क्या सही अर्थ है? Okay, its answer is first, लज्जित होना। यानी पानी पानी होना का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? लज्जित होना। Come to the seven number, दांत काटी रोटी का अर्थ है फर्स्ट क्रुद्ध होना, सेकेंड घनिष्ठ मित्रता, थर्ड चकित होना, फोर्थ संकट में होना। यानी दांत काटी रोटी। आप सेवन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is second, घनिष्ठ मित्रता। यानी दांत काटी रोटी का अर्थ क्या होता है? घनिष्ठ मित्रता। Okay, come to the eight number question. Eight number question को जाने। विश्वास सबसे बड़ी चीज है, यह निम्नलिखित में से किस कहावत का अर्थ है? फर्स्ट, अंधे नगरी चौपट राजा। सेकंड, आंख के अंधे गांठ के पूरे। थर्ड, मानो तो देव नहीं तो पत्थर। फोर्थ, आम के आम गुठली के दाम। यानी आपको बतानी है कहावत। किसकी कहावत? विश्वास सबसे बड़ी चीज है। आप एट नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third, मानो तो देव नहीं तो पत्थर। इसका सही अर्थ हो जाएगा किसका? विश्वास सबसे बड़ी चीज है का। ओके, यानी एट नंबर का उत्तर क्या हो जाएगा? Third number. Come to the nine number, मिट्टी पलीद होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? फर्स्ट, घोड़ों के दौड़ने से खेत की मिट्टी खराब होना। सेकंड, मिट्टी में खाद देना। थर्ड, हालात या इज्जत खराब होना। फोर्थ, धन बर्बाद होना। आप बताइए मिट्टी पलीद होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आप नाइन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third, हालात या इज्जत खराब होना। मिट्टी पलीद होना का सही अर्थ क्या हो जाएगा? हालात और इज्जत खराब होना। Okay, come to the ten number. Ten number, ओ यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट है, ये टेन नंबर होगा। ओके, टेन नंबर, कृष्ण ने गाना गाया वाक्य में कारक है। फर्स्ट कर्म, सेकंड संबोधन, थर्ड संप्रदान, फोर्थ कर्ता। आप बताएं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? कृष्ण ने गाना गाया। आप सेंटेंस को पढ़ के समझ लें। यहां पर आपको कारक बतानी है। ओके, कारक बताएं आप। आप टेन नंबर, ये टेन नंबर है। ओके, अब इसका उत्तर दे टेन नंबर का। Okay, its answer is fourth, कर्ता। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? कर्ता। यानी कर्ता ने, कर्ता के साथ क्या लगता है? ने, कर्ता ने।
अब आप यहां भी जान ले, कर्म के साथ क्या लगेगा? कर्म को, कर्म के साथ क्या लगेगा? को, या ए भी होता है। अब संबोधन यहाँ दिया हुआ तो आप इसे भी गौर करें, संबोधन के साथ क्या लगता है? हे, हे भी होता है, यहाँ एक्सक्लेमेशन चिन्ह, विस्मयादिबोधक, अरे भी होता है। ये हो गया संबोधन, ठीक है। और संप्रदान में क्या लगता है? को के लिए, इसमें क्या लगता है? को के लिए। तो यहाँ सेंटेंस में आप गौर करें, कृष्ण ने, यहाँ क्या लिखा हुआ? कृष्ण ने, तो कर्ता ने, यहाँ क्या उत्तर हो जाएगा? कर्ता। संबोधन में क्या होता है? हे, अरे, एक्सक्लेमेशन चिन्ह होगा, यानी विस्मयादिबोधक वाक्य। और कर्म में क्या होगा? को या ए भी होता है। और संप्रदान में क्या होगा? को के लिए, यानी को भी होगा, के भी होगा, लिए भी होगा। ओके, तो आपने टेन क्वेश्चन कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।